अगर किसी देश ने अपनी अर्थ विवस्था को दुनिया की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली अर्थ विवस्थाओं में शामिल किया है तो वो है चाइना 13.6 trillion dollar की economy के साथ चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था है लेकिन चाइना की ग्रोथ का ये पहिया थोड़ा धीमे होते नजर आ रहा है चाइना की अर्थ विवस्था की ग्रोथ को जहां अमेरिका जैसे बड़े बड़े देश भी नहीं रोक पाए वहीं एक वाइरस ने इसे जटका दे दिया है इस वाइरस का असर जहां चाइना के आम लोगों की जिंदगी पर देखने को मिल रहा है वहीं चाइना की अर्थ विवस्था पर भी इसका काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नमस्कार मैं हूँ भुपेंद्र सोनी और आज किस्सा आज तक पर मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना वाइरस का असर आखिर चाइना की एकॉनमी और ग्लोबल एकॉनमी पर क्या पड़ रहा है और साथ ही भारत की एकॉनमी के लिए इसके क्या माइने हैं सबसे पहले बात करते हैं चाइना की चाइना की अर्थविवस्था सबसे जादा निर्भर करती है मैनुफेक्चरिंग पर फिर चाहे वो कार हो मोबाइल हो कंजूमर गुड्स हो या फिर कुछ और इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द कोई ना कोई ऐस में उसी चीज जरूर होगी जिस पर लिखा होगा मेड इन चाइना मैनुफेक्चरिंग के बाद इन चीजओं को दूसरे देशों में एक्स्पोर्ट किया जाता है यानि अगर ये manufacturing रुकती है तो एक्सपोर्ट में भी कमी आएगी और उन देशों में भी नुकसान होगा जहां पर ये चीजे बेची जाती है कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना में जादातर इंडस्टीज बंद कर दी गई हैं कार बनाने वाली कमपनियों ने अपने प्लांट बंद कर दी हैं मोबाइल की प्रोडक्शन भी रुक चुकी है और चाइना में एरपोर्ट खाली हो चुके हैं कोरोना वाइरस की जहां से शुरुआत हुई उस वहान सिटी की ही बात करें तो यह शहर ओटोमोटिव इंडस्ट्री का हब है जहां गाडियों के पार्ट्स आदी बनाये जाते हैं यही नहीं चाइना की टॉप 10 युनिवर्सिटीज में से दो युनिवर्सिटीज वहान में ही हैं फॉरण कंपनियों के लिए यह शहर काफी एहम है DHL's Resilience 360 Index की माने तो वहान में 50 प्रतीशत manufacturing automotive industry से जुड़ी है और 25 प्रतीशत technology से कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना की tourism industry पर भी काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नए साल की शुरुआत में जहां ये टूरिस्टों का सीजन होता है वहीं लगभग जादातर international airlines ने चाइना के लिए अपनी flights बंद कर दी हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक चाइना में टूरिस्टों की संख्या में लगभग 55 प्रतीशत की कमी आई है वहीं consumer goods की बात करें तो चाइना में consumer goods पर भी काफी गहरा असर पड़ा है वहीं domestic food market की बात करें तो इस पर भी वाइरस की वज़ा से चाइना में काफी असर पड़ा है अब बात करते हैं चाइना के GDP growth rate की बीजिंग के आंकडों के मताबिक साल 2019 में चाइना का GDP growth rate 6 प्रतीशत रहा था और अमेरिका के साथ पिछले साल trade war के बाद इसके अब और बहतर होने की उम्मीद थी लेकिन करोना वाइरस के बाद GDP growth rate 5 प्रतीशत रहने की उम्मीद की जा रही है ग्लोबल कंपनियों की बात करें तो कई ऐसी कंपनिया है जो चाइना से सप्लाई पर निर्फर करती है एपल को ही लें तो एपल के 800 ग्लोबल सप्लाइर्स हैं जिन में से 290 सप्लाइर्स चाइना में ही हैं दुनिया में बनने वाले टीवी में से 9 प्रतीशट टीवी चाइना में ही बनते हैं। यूरोप और अमेरिका में कार मनुफेक्चरिंग इंडस्ट्रीज पहले ही शोटेज होने की बात कह रही है। वहीं हुंडाई की बात करें तो इस कमपनी ने चाइना से आने वाले स्पे कार ट्रक और टेकनोलोजी का काफी बड़ा खरीददार रहा है ऐसे में चाइना में कोरोना वाइरस से हो रही दिक्कतों के चलते जापान में भी बिजनस और एकॉनमी पर असर पड़ सकता है अब सबसे एहम सवाल भारत का क्या आटो मुबिल सेक्टर की बात करें तो भारत अपने इलेक्ट्रोनिक प्रड़क्ट्स इंजिनेरिंग प्रड़क्ट्स और कैमिकल आदी चाइना से ही इंपोर्ट करता रहा है लेकिन चाइना में बन रही स्थिती के चलते इनके दाम बनने की उम्मीद की जा रही है जिससे पहले से ही दिक्कतों में चल रहे ओटो मुबिल सेक्टर पर और गहरा असर पड़ने की उम्मीद की जा रही है भारत के टूरिजम पर भी इसका काफी असर देखने को मिल सकता है क्योंकि 2019 में भारत में आने वाले टूरिस्टों में से 3.1-2 प्रतिशत टूरिस्ट चाइना से ही थे चाइना भारत का एक बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर भी है साल 2019 में भारत के कुल इंपोर्ट में से 14 प्रतिशत इंपोर्ट चाइना से किया गया था वहीं कुल एक्सपोर्ट में से 5 प्रतिशत एक्सपोर्ट भी चाइना को ही किया गया था कोरोना वाइरस से पैदा हुई स्थिती के चलते इंपोर्ट एक्सपोर्ट की फिगर्स में भी कमी आने की आशंका है यही नहीं भारत की डाइमंड इंडस्ट्री को भी इससे काफी नुकसान हो रहा है पैरासीटा मोल जैसी आम दवाई में यूज होने वाली ड्रग जो चाइना से इंपोर्ट की जाती है उसका दाम भी पिछले दस दिनों में दोगना हो गया है बाकी रही बाद चाइना से आने वाले मोबाईल या टेकनोलोजी की तो इनकी शौटेज भी हो सकती है जिसके चलते इनके दाम बढ़ने की उम्मीद भी की जा सकती है लेकिन भारत के लिए जहां कुछ नुकसान है वही इस थिती का भारत को फाइदा भी मिल सकता है जैसे ग्लोबल बायर सेरेमिक, होम बेर, फैशन और लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स के लिए चीन की जगा अब भारत की और अपना रुक कर सकते हैं और वहीं चाइना की लोकल प्रोडक्शन प्रभावित होने के कारण भारत, कैमिकल, पेट्रोलियम, एग्री कल्चरल, इंजिनीरिंग गुड्स और प्लास्टिक जैसी चीजे चाइना को एक्सपोर्ट भी कर सकता है यही नहीं चाइना में चल रही स्थिती के चलते कच्चे तेल के रेट में कमी आ रही है जिसका फाइदा भारतिय बाजार को मिल सकता है अगर आपको यह किस्सा पसंद आया हो तो इसे लाइक, कॉमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं हमारा शो किस्सा आज तक